हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि हम लोग यहाँ पर डेली Current Affairs पढ़ रहे हैं, तो Current Affairs के सेशन में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस Current Affairs में 2 और 3 फरवरी का एक साथ कंबाइंड Current Affairs आपको यहाँ पे पढ़ने को मिलेगा, क्योंकि ये दो सेशन लाइव नहीं हो पाए थे, परंतु आपको ये सेशंस रिकॉर्डिंग मोड में देखने को मिल जाएंगे। बाकी हम लोगों की Current Affairs सुबह 6 बजे चलेगी, जैसी चल रही है वैसी चलेगी, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ अगर आपको पाना है तो आपको इस Telegram Group से या फिर Instagram और फेसबुक की आईडी से आप ये लेक्चर की पीडीएफ पा सकते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, केंद्र सरकार ने हाल ही में दूरसंचार कंपनी और अंतर्राष्ट्रीय कॉल और मैसेज को कितने वर्ष तक सुरक्षित करने का अनिवार्य रखना अनिवार्य कर दिया है? तो आपको बताना है ये इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए फटाफट, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप लोग बता सकते हो कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ठीक है। आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके और लास्ट में जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे अगर, तो उसका भी करेक्ट आंसर दे करके आप अपने आप को अप टू डेट कर सकते हो, ठीक है। अपडेशन रखना बहुत ज़रूरी है स्वयं के लिए भी, ठीक। तो अपडेशन जो है ज़रूर करके रखिए, ठीक। चलिए इस क्वेश्चन का इस क्वेश्चन का आंसर बता देंगे आप लोग जल्दी से। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? क्वेश्चन में पूछा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय कॉल और मैसेज को कितने वर्ष तक सुरक्षित रखना अनिवार्य है। देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 2 वर्ष, ठीक है। मतलब इसका क्या है, 2 साल तक अब आपको डेटा जो है वो इकट्ठा करके रखना पड़ेगा। ये केंद्र सरकार ने भी कहा है कि जो जो भी जो भी सैटेलाइट कंपनीज हैं, सैटेलाइट फ़ोन कॉल्स हैं, कॉन्फ्रेंसेस कॉल्स हैं, ठीक है, जो भी संदेश वगैरह हैं, उनको जो है अब 2 वर्ष तक के लिए सुरक्षित करके रखना है और सभी टेलीकॉम कंपनी को ऐसा करने का निर्देश दिया गया है। पहले ये सीमा जो थी वो 1 वर्ष के लिए थी। पहले कितनी थी? पहले 1 वर्ष के लिए थी। अब अब जो है आपको 2 वर्ष के लिए डेटा इकट्ठा करके रखना पड़ेगा, ये बात केंद्र सरकार ने कही है। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक्स और किस विकास मंत्रालय ने हाल ही में हाल ही में फेडरेटेड डिजिटल आइडेंटिटीज़ की शुरुआत करी है? जल्दी से बताइए, फेडरेटेड डिजिटल आइडेंटिटीज़ की शुरुआत किस कंपनी ने करी है? जनजाति मंत्रालय ने, शिक्षा मंत्रालय ने, रेल मंत्रालय ने या फिर IT मंत्रालय ने? सो, जल्दी जल्दी से इसका करेक्ट आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है option number option number D, IT मंत्रालय, यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो मंत्रालय है उसने इलेक्ट्रॉनिक मंत्रालय के साथ मिलकर के फेडरल डिजिटल आइडेंटिटीज की शुरुआत करी है। इसके तहत आपको क्या मिलेगा, जो भी आपके आधार, पासपोर्ट और पैन जो डिजिटल जो भी आपके पास में डेटा है ना, आधार कार्ड आपका मालूम होगा लिंक कराया गया था, पैन कार्ड लिंक कराया गया था, ठीक है। इस तरीके से तमाम सारे जो डेटाज वगैरह हैं आपकी, पासपोर्ट भी लिंक कराया जाता है, पासपोर्ट। अब इन सबसे क्या आपका आधार जो है वो एक दूसरे से लिंक हो गया, पैन कार्ड से, पासपोर्ट वगैरह से। तो अब इससे क्या होगा, आपको डिजिटल डेटा तैयार करने में आसानी मिल जाएगी और आपका एक नया डिजिटल कह सकते हैं कि आइडेंटिटी तैयार किया जाएगा जिसमें सारी चीज़ें मर्ज होंगी, इंक्लूडेड होंगी, ठीक है। तो आपको अलग अलग चीज़ें अलग अलग जगहों पर नहीं देनी पड़ेगी, सीधे तरीके से एक ही से काम चल जाएगा। तो थोड़ा सा डिजिटलाइज करने के लिए ये क्वेश्चन आपके सामने, ये डिजिटलाइज करने के लिए ये प्रोजेक्ट जो है आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से इंट्रोड्यूस किया गया है। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलियन ओपन के फाइनल में डेनियल मेदवेदेव को हराकर राफेल नडाल ने हाल ही में अपना कौन सा ग्रैंड स्लैम जीता है? बीसवां, इक्कीसवां, बाईसवां या फिर तेईसवां? जल्दी से करेक्ट आंसर देंगे इसका। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है इक्कीसवां, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको एक और नाम जो है राफेल नडाल का आ रहा है। Rafael Nadal has recently won. तो राफेल नडाल ने अभी हाल ही में जो है जीता है ये इक्कीसवां ग्रैंड स्लैम, और इक्कीसवां ग्रैंड स्लैम जीतने वाले वो पहले खिलाड़ी हैं, आपको ये ध्यान रखना है। और स्विट्जरलैंड के रोजर फेडरर, स्विट्जरलैंड एक नाम आपको ध्यान रखना है, स्विट्जरलैंड के एक खिलाड़ी हैं रोजर फेडरर, रोजर फेडरर, ठीक है। रोजर फेडरर के अलावा आपको एक नाम और याद रखना है, सर्बिया के खिलाड़ी हैं नोवाक जोकोविच। सर्बिया के खिलाड़ी कौन है? नोवाक, नोवाक जोकोविच, जोकोविच। इन दोनों खिलाड़ियों के पास में 20-20 ग्रैंड स्लैम है, यानी 20 ग्रैंड स्लैम जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ग्रैंड स्लैम जो है ये आपका टेनिस से रिलेटेड है, एक साल में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है यहाँ पर हुआ है, इसमें इक्कीसवां खिताब किसको मिल गया है? ये मिल गया डेनियल मेदवेदेव को हरा करके राफेल नडाल को, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्न में से किस मंत्रालय ने हाल ही में फार्मास्यूटिकल कंपनी के क्षेत्र के नवाचार के अनुसंधान की सुविधा के लिए नाइपर रिसर्च पोर्टल लॉन्च किया है। तो कौन सी फार्मास्यूटिकल कंपनी है या फार्मास्यूटिकल क्षेत्र की नवाचार अनुसंधान की सुविधा के लिए ये ऐप जो है वो किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? जनजाति मंत्रालय है, शिक्षा मंत्रालय है, संस्कृति मंत्रालय है या फिर रसायन मंत्रालय? जल्दी से इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे आप सभी लोग। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? <clears throat> इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रसायन मंत्रालय, ठीक है। तो रसायन मंत्रालय ने क्या किया है अभी हाल ही में, ये NIPR रिसर्च पोर्टल जो है वो लॉन्च किया है। ये NIPR रिसर्च पोर्टल किसने लॉन्च किया है, ये मंत्रालय का नाम आपको ध्यान रखना है। रिसर्च में आपका कहीं ना कहीं सहायता करेगा ये जो पोर्टल है। ये संगठ तमाम सारे जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको आपस में कनेक्ट करके जो भी रिसर्चर्स हैं उनको जो है तमाम इन्फॉर्मेशन देने में हेल्प करता है या हेल्प करेगा, ठीक है। ये नाइपर की अनुसंधानिक गतिविधियां हैं जो उनकी जानकारी रखने का भी काम करेगा। क्लियर। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में एपी सेवा पोर्टल 2.0 लॉन्च किया है? एपी सेवा पोर्टल 2.0 किसने लॉन्च किया है, कौन सी सरकार ने? आंध्र प्रदेश ने, महाराष्ट्र ने, केरल सरकार ने या फिर गुजरात सरकार ने? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। एपी सेवा पोर्टल 2.0 जो है वो किसने लॉन्च किया है? तो एपी सेवा पोर्टल 2.0 ये आंध्र प्रदेश की सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। आंध्र प्रदेश मतलब एपी का मतलब भी आप समझ पा रहे होगे आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश सेवा पोर्टल 2.0। अब इसमें क्या चीज़ें इंक्लूडेड हैं? इसमें जो भी वहाँ के नागरिक हैं उनको मतलब अच्छी से अच्छी सुविधाएं देने की बात करी गई है और जितना भी ज़्यादा हो सके ट्रांसपेरेंसी इस पोर्टल में बनी रहे, इसके लिए यहाँ पर वर्क करने की बात कही गई है। तो जो भी कह सकते हैं कि जो भी जो भी जो नागरिक हैं उनके राज्य के, आंध्र प्रदेश के, उनको जो तमाम सारी डिजिटल सेवाएं होती हैं वो आसानी से इस ऐप के पोर्टल के थ्रू मिल सकेगी और कोई भी रिक्वेस्ट अगर इस पोर्टल पे आती है तो उसको ट्रैक करने की सुविधा भी इसके अंदर मौजूद रहेगी।
अगला है शियोमारा क्वास्त्रो, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। शियोमारा क्वास्त्रो हाल ही में किस देश की, हाल ही में किस देश की महिला राष्ट्रपति के रूप में उन्होंने शपथ ली है? जल्दी से बताइए, किस देश की महिला राष्ट्रपति के रूप में शिरामावो क्वास्त्रो ने हाल ही में किस देश की महिला राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? जल्दी से बताएंगे आप। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका option number A Honduras, option number A Honduras. Honduras जो है ये सेंट्रल एशिया में एक कंट्री है और सेंट्रल एशिया की जो कंट्री है इसका नाम, इसका इसकी जो राजधानी है वो तेगुसिगल्पा है। मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ आपके लिए, तेगुसिगल्पा, तेगुसिगल्पा, तेगुसिगल्पा जो है ये इसकी क्या है, कैपिटल है, राजधानी है, आपको ध्यान रखना है, राजधानी है। और होंडुरास की ये पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में यहाँ पर काम करने जा रही हैं। तो इनका नाम आपको ज़रूर अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। क्या नाम है? सियामारा, सियामारा क्वास्त्रो, ठीक है, सियामारा क्वास्त्रो ये राष्ट्रपति के रूप में यहाँ पर है। मुद्रा आप ज़रूर इसकी याद कर सकते हैं, मुद्रा है Honduran lempira, Honduran lempira, Honduran lempira जो है ये इनकी मुद्रा है होंडुरास की, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने हाल ही में, भारत और किस देश ने हाल ही में स्टार्टअप्स को प्रमोशन देने के लिए, किसको प्रमोशन देने के लिए, स्टार्टअप्स, स्टार्टअप्स को प्रमोशन देने के लिए आ, मिल करके 150 मिलियन डॉलर का फंड जो है वो तैयार किया है। तो किसके साथ में ये तैयार हुआ है, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर। भारत ने किस कंट्री के साथ मिलकर के ये स्टार्टअप को समर्थन देने के लिए 150 मिलियन डॉलर का फंड देने की बात करी है? तो मैं आपको बता देता हूँ, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है यूएई, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात। और संयुक्त अरब अमीरात जो है वो 2025 तक भारत के साथ इसका टारगेट है कि 2025 तक जो है वो 10 यूनिकॉर्न बनाने में मदद करेगा। कितने यूनिकॉर्न? 10 यूनिकॉर्न बनाने में मदद करेगा, 10 यूनिकॉर्न बनाने में मदद करेगा। अब आप सोच रहे होंगे यूनिकॉर्न क्या है?
ये इतना फंड बनाया गया है क्लियरली। तो ये यूनिकॉर्न के बारे में हम लोग डिस्कशन कर रहे थे, एक बार बता दीजिए स्पष्ट आवाज़ आ रही है? ओके, तो मैं बता रहा था कि यूनिकॉर्न के बारे में। यूनिकॉर्न क्या है? यूनिकॉर्न में एक ऐसे स्टार्टअप्स हैं जिसमें एक बिलियन अमेरिकी डॉलर का इन्वेस्टमेंट रहता है। एक बिलियन, इनका मूल्य अगर देखा जाए तो कितना है? एक बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक, एक बिलियन लगभग लगभग एक बिलियन अमेरिकी डॉलर, ठीक है। तो ऐसे दस यूनिकॉर्न बनाने की बात यहाँ पर करी जा रही है। कितने? दस यूनिकॉर्न बनाने की बात करी जा रही है। एक बिलियन, एक बिलियन अमेरिकी डॉलर, अमेरिकी डॉलर, ठीक है। इसका जो है वो एक यूनिकॉर्न है, एक यूनिकॉर्न है। और इसी तरीके से आप देखें दस यूनिकॉर्न बनाने की बात यहाँ पर रखी रखी जाएगी तो hundred and million hundred million dollar का फंड जो है वो भारत और यूएई के बीच में इन्वेस्ट हो रहा है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। आगे है, चीन की सरकार ने हाल ही में किस देश के के साथ आयात पर प्रबंध प्रतिबंध लगा दिया है? जल्दी से बताइए, किस देश के साथ आयात पर प्रतिबंध लगाया है? तो ये लगाया है लुथियाना के साथ। किसके साथ लगाया है? ऑप्शन आपका यहाँ पर क्या है? लुथियाना। ऑप्शन नंबर सी में जो दिखाई दे रहा है वो ऑप्शन नंबर बिल्कुल सही है। लुथियाना के साथ इन्होंने ये प्रतिबंध लगाया हुआ है। किसने लगाया हुआ है? चाइना लगाया हुआ है, ठीक है। अब ये लुथियाना क्या है? ये यूरोपियन कंट्री है, ये आपको ध्यान रखना है। ये लुथियाना जो है ये यूरोपीय महाद्वीप में पड़ने वाली एक कंट्री है और ये बाल्टिक सागर के किनारे स्थित देश है, ठीक है। बाल्टिक सागर का नाम आपने सुना होगा, यूरोप महाद्वीप में ही है वो। बाल्टिक सागर के किनारे एक कंट्री है और तमाम सारे जो छोटे बड़े देश हैं उनके बीच में रहती है। इसकी राजधानी आपको ध्यान रखनी है विनियस है। इसकी राजधानी क्या है? विनियस। विनियस जो है इसकी कैपिटल है। किसकी कैपिटल है ये? ये लुथियाना की कैपिटल है, ठीक है। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है, लुथियाना के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है गीटानंस नौसेदा। क्या नाम है? गीटानंस गीटानस नौसेदा, ये कौन है? ये ये लुधियाना के राष्ट्रपति हैं, ठीक है। तो आपको लुधियाना के राष्ट्रपति का नाम भी यहाँ पर ध्यान रखना है। क्या नाम है आपका? गिटानस नौसेदा, ठीक है। और इंडिग्रा सिमोनीते, इंडिगा इंड्रिगा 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 सिमोनीते सिमोनीते, ये यहाँ की पीएम है, ठीक है। तो पीएम और प्रेसिडेंट दोनों का नाम आपको याद रखना है, इंड्रिगा सिमोनीते और ग्रेटाना ग्रेटेनस नौसेदा जो है ये राष्ट्रपति हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन, भारत के औषधीय महानियंत्रक ने हाल ही में किस कंपनी की नोजल वैक्सीन को ट्रायल की मंजूरी दी है? तो ये कौन सी कंपनी है जिसको ट्रायल की मंजूरी दी गई है, जल्दी से बताएं फटाफट। किस कंपनी को ट्रायल की मंजूरी दी गई है? ए बी सी डी, चार ऑप्शंस आपके सामने यहाँ पर रखे हुए हैं, सीरम इंस्टीट्यूट, फाइब भारत बायोटेक, फाइजर या फिर जॉनसन एंड जॉनसन। चार ऑप्शंस आपके सामने। तो ये जो ऑप्शन है इसके लिए करेक्ट आंसर होगा आपका भारत बायोटेक। किसको दिया गया है ये जिम्मेदारी? भारत बायोटेक को दिया गया है। तो भारत के जो औषधि महानियंत्रक है उसने अभी जो है भारत बायोटेक को नोजल वैक्सीन के ट्रायल की मंजूरी दी है। और आपको ध्यान रखना है कि इसका ट्रायल जो है लगभग 900 लोगों पर किया जाएगा और वैक्सीन का जो तीसरा डोज है उसका भी ट्रायल होगा। सो आपको इतना ध्यान रखना है कि 900 लोगों पर ट्रायल करने वाले हैं। भारत बायोटेक जो है वो कंपनी है जिसके साथ में इसको मंजूरी दी गई है और बायो भारत बायोटेक जो है वो इसे आपको दो डोज लग चुका होगा, तो थर्ड डोज जो है उसको लगने के लिए भी उसकी वैक्सीन को ही बनाने का काम यहाँ पर भारत बायोटेक को दिया गया है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है डिजिटल संसद को लेकर के। अगला क्वेश्चन है आपका डिजिटल संसद को लेकर के पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने हाल ही में डिजिटल संसद नामक एक ऐप लॉन्च किया है? तो ये जो ऐप है ये किसने लॉन्च किया है? ये ऐप लॉन्च किया गया है लोकसभा सचिवालय की तरफ से। किसकी तरफ से लॉन्च किया गया है? लोकसभा सचिवालय की तरफ से। और इस इसमें कहा गया है कि जो इसका जो ऐप होगा ये आपका एंड्रॉयड में भी काम करेगा और आईओएस दोनों प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध रहेगा, ठीक है। तो संसद की जितनी भी जानकारी होती है, संसद से जुड़े जितने भी पोर्टल होते हैं, उनको यहाँ पर सबमर्ज करने के लिए इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है, जिससे कि अधिक से अधिक जानकारी एक जगह पर इकट्ठी हो सके और लोग उसको अच्छे तरीके से समझ सकें। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र की किस एजेंसी ने दिसंबर 2021 में नॉर्डिक क्लेनर नौकाओं को अपनी विरासत सूची में शामिल किया है? ठीक है, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, यूनेस्को, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु एजेंसी, आर्थिक निधि, अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक निधि। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? यूनेस्को या फिर संयुक्त राष्ट्र बाल कोष, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी या फिर आर्थिक निधि, अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक निधि, कौन सा इनमें से सही होगा? जल्दी से करेक्ट आंसर बताएंगे आप।
देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है यूनेस्को। तो यूनेस्को जो है उसने दिसंबर 2000 में, दिसंबर 2021 में नॉर्डिक क्लियरेंस नौकाओं को अपनी विरासत सूची में शामिल किया हुआ है। अब इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन या थोड़ी सी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। यूनेस्को जो है उसने क्लिंकर शब्द जो इसमें शामिल हुआ है, नॉर्डिक क्लिंकर जो नौका शब्द का इस्तेमाल हुआ है, तो क्लिंकर शब्द का मतलब होता है कि किसी तरह का जो लकड़ी होता है ना, लकड़ी के बोर्डों को एक साथ बांधने का जो काम किया था उसको क्लिंकर बोलते हैं। ठीक है, तो ये एक विशेष प्रकार की नौका है जिसको यहाँ पर शामिल करने की बात करी गई है। किसमें? यूनेस्को की श्रेणी में इसको शामिल करने की बात कही गई है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोकायुक्त शक्तियों को कमजोर करने के लिए किस राज्य सरकार ने अध्यादेश लाने की घोषणा करी है? तो कौन सा राज्य सरकार है जिसने अध्यादेश लाने की घोषणा करी है, उसके बारे में आपको बताना है। ऑप्शन है आपके सामने पंजाब सरकार, गुजरात सरकार, महाराष्ट्र सरकार या फिर केरल सरकार। ठीक है, लोकायुक्त शक्तियों को कमजोर करने के लिए किस सरकार ने अध्यादेश लाने की बात कही है? पंजाब है, गुजरात है, महाराष्ट्र है या फिर केरल सरकार है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है option number D, Kerala government. किसने किया है ये? केरल गवर्नमेंट ने इसको लॉन्च करने की बात करी है। इसके लिए केरल लोकायुक्त अधिनियम में संशोधन किया जाएगा और संशोधन करके अध्यादेश पारित किया गया है। तो आपको ध्यान रखना है कि लोकायुक्त शक्तियों को कमजोर करने के लिए केरल लोकायुक्त अधिनियम, क्या नाम है? केरल लोकायुक्त अधिनियम, इसमें संशोधन के लिए एक अध्यादेश लाने की घोषणा की गई है। और इस प्रस्तावित संशोधन में आपको ध्यान रखना है ये भी कि इसको लोकायुक्त के पास केवल सिफारिश करने के लिए जाएगा ये, और उसके बाद सरकार उसको, सरकार को उसकी रिपोर्ट जो है वो भेज दी जाएगी। इस तरीके से उसके पावर्स को थोड़ा बहुत कम किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, लिखित में से किस देश ने स्मार्ट टेक समक्ष preventive health care platform GOQII के साथ टाई अप में fitness watch table credit card launch किया है? जल्दी से बताइए कौन सा बैंक है यहाँ पर ये, कौन सा बैंक है यहाँ पर ये? बैंक ऑफ बड़ौदा है, सॉरी बैंक ऑफ इंडिया है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, यस बैंक है या फिर सिटी यूनियन बैंक है। चार ऑप्शन हैं बैंकों के, इसमें से करेक्ट आंसर आपको बताना है। तो करेक्ट आंसर है इसका option number D Citi Bank, option number D Citi Bank. और सिटी बैंक के लिए यहाँ पर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपको ध्यान रहेगा कि GOQII के साथ सहयोग करने की तो बात करिए, National Payment Corporation of India के द्वारा संचालित ये टाई अप है। इस टाई अप में fitness watch debit card launch करने की बात करी गई है। और ध्यान रखना है फिटनेस वॉच डेबिट कार्ड के साथ में पाँच हज़ार रुपये से अधिक भुगतान के लिए ग्राहकों को अपना पिन टैप करने का, पिन टैप जो है वो करना पड़ेगा। मतलब पाँच हज़ार रुपये से अधिक का अगर आप भुगतान कर रहे हैं तो आपको पिन जो है वो डालना पड़ेगा, उससे कम का है तो टैप एंड पे के माध्यम से आपका ये काम हो जाएगा बगैर पिन डाले। भारत सरकार ने आधिकारिक तौर पर एयर इंडिया को किसे सौंप दिया है? ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत सारा न्यूज़ में भी था, तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन के बारे में इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। भारत सरकार ने आधिकारिक तौर पर एयर इंडिया को किसे सौंप दिया है?
जल्दी से बताइए। <clears throat> देखिए एयर इंडिया को सौंपा गया है, ये सौंपा गया है टाटा समूह को। किसको सौंपा गया है? टाटा समूह को सौंपा गया है। और टाटा समूह को सौंपने सौंपने के लिए जो डील हुई है कुल, ये 18 करोड़ रुपए की डील हुई है। कितने की डील हुई है? 18 करोड़ रुपए की डील हुई है। 18 करोड़ रुपए की डील के साथ इसको जो है 18 करोड़ रुपए की डील के साथ में इसको जो है टाटा समूह को सौंप दिया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, ठीक है। और इसमें जो 100% जो हिस्सेदारी है वो टाटा एंड सन्स को स्थानांतरित कर दी गई है। उसका जो 100% शेयर है वो टाटा एंड सन्स को ही शेयर कर दिया गया है, ठीक है, 1800 करोड़ रुपए में। अगली बात आती है, निम्नलिखित में से किस खेल के प्रसिद्ध पूर्व कप्तान चरणजीत सिंह का हाल ही में 90 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो आपको बताना है चरणजीत सिंह हाल ही में उनकी डेथ हो गई है, वो कौन सा खेल खेलते थे, किस खेल के लिए जाने जाते थे? क्रिकेट के लिए, हॉकी के लिए, गोल्फ के लिए या फिर बैडमिंटन के लिए? जल्दी से बताइए। <clears throat> जल्दी से बताएंगे। इनकी उपलब्धियां भी बहुत ही शानदार हैं, आप जानेंगे। ये भारत के राष्ट्रीय खेल हॉकी के प्लेयर थे और इन्होंने 1964 का जो टोक्यो ओलंपिक हुआ था, 1964, नाइन, माफ़ कीजिएगा, 1964 का जो टोक्यो ओलंपिक है, टोक्यो ओलंपिक, उसमें जो है, उस टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने जो गोल्ड मेडल जीता था टीम ने, उसके ये कैप्टन थे, ठीक है। ये उस टीम के क्या थे? कैप्टन थे। तो आपको ध्यान रखना ये उस टीम के कैप्टन भी हुआ करते थे, क्लियर। और साथ ही साथ 1960 और 1962 में एशियाई खेल हुए थे, उसमें इन्होंने सिल्वर मेडल भी जीता हुआ है, ठीक। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस टाइगर रिजर्व ने टी एक्स टू पुरस्कार जीता है? जल्दी से बताइए कौन सा टाइगर रिजर्व है जिसने हाल ही में टी एक्स टू पुरस्कार जो है वो जीता है? पन्ना टाइगर रिजर्व, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल या फिर सत्यमंगलम टाइगर टाइगर रिजर्व? जल्दी से बताएंगे। <clears throat> T X two, T X two पुरस्कार जो है वो किसने जीता है? या आप इसको टी मल्टीप्लाई बाई टू भी बोल सकते हैं, एक ही बात है वो, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व। कौन सा है? सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व। ये जो सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है ये तमिलनाडु में है। कहाँ पे है? तमिलनाडु। तमिलनाडु में एक जगह है, तमिलनाडु में इराडू नाम की जगह है, इराडू, ठीक है। तमिलनाडु के इराडू जिला, ये जिला है इराडू डिस्ट्रिक्ट है, तो तमिलनाडु के इराडू जिला में स्थित जो टाइगर रिजर्व है जिसका नाम है सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व, इसमें जो बाघों की संख्या है वो अभी डबल हो गई है 2010 की तुलना में। 2010 में यहाँ पे 40 जो है टाइगर हुआ करते थे, 2010 में यहाँ पे टाइगर 40 हुआ करते थे, अभी इनकी संख्या कितनी हो गई है? दोगुनी हो गई है, 80 हो गई है टाइगर की संख्या। तो इसलिए इसको पुरस्कार दिया गया है, टी एक्स टू पुरस्कार दिया गया, ठीक है। साथ ही साथ आपको एक बहुत एक और बात ध्यान रखना है कि नेपाल में बर्दिया नेशनल पार्क में जो जंगली बाघों का पूरा रिजर्व रखा हुआ है, वहाँ पर भी वहाँ पर भी जो है आबादी जो है वो दुगनी हो गई है टाइगर्स की। तो नेपाल का बर्दिया नेशनल पार्क भी आपको ध्यान रखना है, नेपाल का नेपाल का बर्दिया नेशनल पार्क, नेपाल का Bardiya national park, Bardiya national park, इसमें भी टाइगर्स की संख्या दुगनी हुई है, इसलिए इसको भी टी एक्स टू जो है, टी एक्स टू पुरस्कार इसको भी मिला है, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है। इंडिया में अगर देखा जाए तो सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को मिला है। डिजिटल यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी केरल द्वारा कौन सा नवाचार केंद्र छियासी दशमलव चार एक करोड़ रुपए में स्थापित करने की घोषणा करी गई है? कौन सा नवाचार केंद्र है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो आपको बताना है डिजिटल यूनिवर्सिटी केरल के द्वारा कौन सा जो नवाचार केंद्र है छियासी दशमलव चार एक करोड़ रुपए में स्थापित करने की बात करी गई है। पहला है ये या फिर पहले भी हो चुका है, दूसरा, तीसरा, चौथा जो भी है बताइए कौन सा होगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऐसा ये पहला अपने आप में ये फर्स्ट जो है कह सकते हैं इनोवेशन सेंटर है जो कि केरला यूनिवर्सिटी की तरफ से मतलब ओपन किया गया है और इसमें जो है छियासी दशमलव चार एक करोड़ रुपए का पूरा जो है इन्वेस्टमेंट करने की बात करी गई है। वहाँ पर त्रिशूर जगह है, केरल में त्रिशूर जगह है, वहाँ पर centre for materials for electronics technology जो है उसको इस्टेब्लिश करने की बात करी गई है और ये अपने आप में पहला जो है इस तरीके का सेंटर होगा जिसका नाम है centre for materials materials of electronics technology. तो centre for materials of electronic technology जो है वो आपका कहाँ रहेगा? त्रिशूर में, और त्रिशूर जो है वो कहाँ है? केरल में, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आपको बताना है <clears throat> आपको बताना है इनमें में से किस देश में जन्मी फ्रांस की प्रसिद्ध कथकली नृत्यांगना मिलना साल्विनी का हाल ही में निधन हो गया। तो ये इसका करेक्ट आंसर जल्दी से बताइए, क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से जल्दी बताएं सभी लोग। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? ये क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है option number option number D, Italy, ठीक है। तो इटली की ये कथकली नृत्यांगना है। सोचो कथकली केरल का प्रसिद्ध नृत्य है, परंतु वहाँ की मिलनी साल्वी जो है वो भी इसको कर लेती थी, तो इनका भी हाल ही में डेथ हो गया, निधन हो गया। अगला क्वेश्चन है दो फरवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो जल्दी से बताइए दो फरवरी को भाई कौन सा दिवस मनाया जाता है? जल्दी से बताइए दो फरवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे या world cancer day, world wetland day या फिर world day of social justice. इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है option number C, world wetland day. Option number C, world wetland day. ये हर साल दो फरवरी को मनाया जाता है। 1971 में पहली बार जो वेटलैंड कंजर्वेशन कन्वेंशन हुआ था, वेटलैंड कन्वेंशन की जो मीटिंग है 1971 में हुई थी। कब हुई थी? 1971 में, इसी दो फरवरी को, और उसी की वर्षगांठ के रूप में इसको हर साल दो फरवरी को वेटलैंड डे मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने एक फरवरी को किस नाम से बजट पेश किया है? यानी इन्होंने जो बजट पेश किया उसका नाम क्या है? Growth oriented budget, deep oriented budget, lowest oriented budget या फिर बेस्ट ओरिएंटेड बजट, किस नाम से इसको पेश किया गया है? तो आपको ध्यान रखना है ये पेश किया गया है ग्रोथ ओरिएंटेड बजट के नाम से। किस नाम से पेश किया गया है इसको? ग्रोथ ओरिएंटेड बजट के नाम से, राइट। अगला प्रश्न है, ग्रोथ ओरिएंटेड बजट जो अभी हमने आपको नाम यहाँ पर दिखाया 2022 में चार चीज़ों पर फोकस किया गया। वो चार चीज़ें क्या हैं, वो जो चार चीज़ें हैं वो चार चीज़ें क्या हैं, किन पर जो है फोकस करते हुए इसको बनाया गया है, जल्दी से बताइए। ग्रोथ ओरिएंटेड बजट 2022 जो है उसमें किन चार चीज़ों पर फोकस किया गया है ये आपको बताना है। तो बेटा इस पर फोकस किया गया है चार चीज़ों पर, वो है productivity, climate action, finance investment और पीएम गतिशक्ति योजना। ये पीएम गतिशक्ति योजना के ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना है आप लोगों को, फोकस रखना है, ठीक है। पीएम गतिशक्ति योजना, इन पर फोकस करने की बात करी गई है। चार चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, प्रोडक्टिविटी, कनेक्शन, क्लाइमेट एक्शन और फाइनेंस इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट और पीएम गतिशक्ति योजना, ठीक। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास में, आपको बताना है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और विकास को बढ़ावा देने के लिए बजट 2022 में पूंजीगत खर्च को चौंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत से बढ़ा करके कितने करोड़ रुपए कर दिया गया, यानी 35.4% का ग्रोथ हुआ है। तो अभी बढ़ करके कितने करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट उसमें बढ़ा दिया गया है, जल्दी से बताना है आपको। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है 7.50 करोड़। कितना? 7.50 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट बढ़ा दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। सात दशमलव पाँच जीरो करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट बढ़ा है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट के बढ़ावा देने के लिए। अगला क्वेश्चन है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने ऐलान में जो अभी बजट जारी किया है 2022-23 का, उसमें कौन सी करेंसी की शुरुआत करने की बात करी गई है, कौन सी करेंसी की शुरुआत करने की बात उन्होंने करी है, जल्दी से बताना है आपको। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, रिजर्व बैंक यानी RBI digital currency, State Bank digital currency, PNB digital currency या फिर यूको डिजिटल करेंसी। चार ऑप्शंस हैं, कौन सा सही होगा इनमें से? तो नाम से ही आपको पता चल जाएगा, ठीक है, नाम से ही आपको पता चल जाएगा ये क्या है, आरबीआई डिजिटल करेंसी। कौन सा है? आरबीआई डिजिटल करेंसी। 2022-23 के दौरान जो है डिजिटल करेंसी की शुरुआत जो है वो कर देगा भारत, ये कहा गया है यहाँ पर। और उन्होंने ये भी कहा है कि जो वर्चुअल डिजिटल करेंसी, जैसे जिसको हम लोग क्रिप्टो करेंसी के नाम से जानते हैं, तो क्रिप्टो करेंसी और इस तरीके की जो भी आय है उस पर आपको एक भारी भरकम टैक्स भी देना पड़ेगा, यानी क्रिप्टो करेंसी को कहीं ना कहीं वो डिमोटिवेट करना चाहती हैं और लगभग थर्टी परसेंट का जो है इसमें इनकम टैक्स लगेगा, ठीक है। क्रिप्टो करेंसी से अगर आपकी कमाई हो रही है तो उसमें थर्टी परसेंट का टैक्स देने की बात करी गई है। अगला है PM e Vidyadhan, PM e Vidyadhan one class one TV channel programme से बढ़ को बारह से बढ़ाकर बारह से बढ़ाकर कितने टीवी चैनलों तक विस्तृत किया जाएगा, यानी बारह टीवी चैनल्स थे अभी तक, उसमें अब कितने टीवी चैनल्स हो जाएंगे लोकी, जो कि लो, लोकल लैंग्वेजेस में भी रहेंगे। तो इसके लिए करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी दो सौ। कितने? दो सौ। तो आपको ध्यान रखना है PM e Vidyadhan one class one TV channel programme को बारह परसेंट से बढ़ा करके दो सौ, सॉरी बारह से बढ़ा करके दो सौ टीवी चैनल में विस्तृत किया गया है। और साथ ही साथ कक्षा एक से लेकर के कक्षा बारह तक की जितनी भी क्षेत्रीय भाषाओं में जो भी जहाँ जहाँ पढ़ाई हो रही है उसको कराने का मतलब उसको सरल करके पढ़ाने का प्रयास इसी टीवी के माध्यम से किया जाएगा, इसी टीवी पोर्टल के माध्यम से किया जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। स्किल डेवलपमेंट के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया जाएगा? स्किल डेवलपमेंट के लिए भारत सरकार की तरफ से कौन सा पोर्टल लॉन्च किया जाएगा? Digital e portal, digital face e portal, digital दिमाग e portal, digital class e portal. चार ऑप्शन हैं आपके सामने, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होने वाला है।
तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है डिजिटल देश ई पोर्टल। क्या नाम है? डिजिटल देश ई पोर्टल। तो डिजिटल देश ई पोर्टल के माध्यम से एक नया जो है ई पोर्टल स्किल डेवलपमेंट के लिए लॉन्च किया जा रहा है, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे ने 25 फरवरी को, ध्यान रखना, लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे ने 1 फरवरी को, sorry, lieutenant general CP Mohanty की जगह लेंगे, तो वो किस रूप में पद ग्रहण करेंगे ये आपको बताना है, किस रूप में उनको पद ग्रहण करना है। तो ये पद ग्रहण करेंगे किस किस रूप में, ये पद ग्रहण करेंगे उप सहायक के रूप में। किस रूप में? उप सहायक के रूप में ये पद ग्रहण करेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे, आपने इसको ध्यान से पढ़े होंगे, नोट कर लीजिएगा, आगे Current Affairs में बहुत ही फायदेमंद रहेंगे। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप इस Telegram Group से जरूर जुड़िए, ठीक है, selection mentor कानपुर के, और टेलीग्राम के साथ साथ Instagram और फेसबुक आईडी भी यहाँ पर अवेलेबल है, आप इससे भी जुड़ करके इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। आपका समय शुभ हो, धन्यवाद।